Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT। दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने एक बार फिर से बच्चों के लिए स्कूल खोल दिए हैं। हालाँकि कक्षा एक से आठ तक के बच्चों के लिए अभी भी शिक्षा का जो स्वरूप है वो ऑनलाइन ही रहेगा, लेकिन कक्षा नौ से बारह तक और उसके बाद जो डिग्री कॉलेजेस के जो विद्यालय हैं वो बच्चों के लिए जो ऑनलाइन व्यवस्था है उससे इतर ऑफलाइन व्यवस्था के तहत विद्यालय दोस्तों खुल गए हैं, यानी विद्यालय अब बच्चों के लिए खुल गए हैं। आइए दोस्तों देखते हैं पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन और पूरी की पूरी लेटेस्ट अपडेट से आपको रूबरू कराते हैं। उत्तर प्रदेश के विद्यालयों के को पुनः खोलने के संबंध में आधिकारिक सूचना है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में सभी विद्यालय 6 फरवरी तक बंद किए गए थे, परंतु अब कोरोना संक्रमण के केस कम होते देखकर पुनः विद्यालयों को खोलने का निर्णय लिया गया है, जिसमें कक्षा 9 से लेकर उच्च कक्षाओं तक अर्थात कक्षा 9, 10, 11, 12 तथा डिग्री कॉलेज को खोले जाने का निर्णय लिया गया है। परंतु अभी भी कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक के सभी विद्यालय ऑफलाइन शिक्षण के लिए बंद रहेंगे। कक्षा 8 तक के स्कूलों पर फैसला दोस्तों बाद में लिया जाएगा। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अवनीश कुमार अवस्थी जी का वो पत्र जिसके माध्यम से इस बात को संदर्भित किया गया है, सूचित किया गया है, बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में अब कक्षा 9 से लेकर 12 तक माध्यमिक विद्यालय और उसी के साथ साथ डिग्री कॉलेजेस भी बच्चों के लिए अब ऑफलाइन शिक्षण व्यवस्था के तहत दोस्तों खुल गए हैं। दोस्तों आप पत्र देख सकते हैं, श्री अवनीश कुमार अवस्थी जी का पत्र है। आप मुख-, अपर मुख्य सचिव हैं उत्तर प्रदेश शासन में, और ये पत्र शेयर हुआ है समस्त मंडलायुक्त, अपर पुलिस महानिदेशक, समस्त जोन उत्तर प्रदेश, पुलिस आयुक्त लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, वाराणसी, समस्त पुलिस महानिरीक्षक, पुलिस उप महानिरीक्षक रेंज उत्तर प्रदेश, समस्त जिलाधिकारी, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक, मुख्य चिकित्सा अधिकारी उत्तर प्रदेश को। गृह गोपन अनुभाग 3 से दोस्तों पत्र जारी हुआ है दिनांक 5 फरवरी 2022 और विषय यहाँ पे है कोरोना संक्रमण की दरों में प्रभावी रूप में से कमी होने के दृष्टिगत शैक्षणिक संस्थान खोले जाने के संबंध में। तो दोस्तों यहाँ पे इस बात का हवाला दिया गया है कि इससे पहले जो आदेश था उसके तहत उस आदेश का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके क्रम में जिसके द्वारा निर्गत दिशा निर्देशों के क्रम में सभी शैक्षणिक संस्थान दिनांक 6 फरवरी तक पूर्णतया बंद रखने और शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ऑनलाइन कक्षाएँ जारी रखना सुनिश्चित करने के पहले पूर्व में आदेश निर्गत किए गए हैं। अब दूसरा यहाँ जो पॉइंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसमें ये बात हो रही है, प्रदेश में कोरोना संक्रमण की दरों में प्रभावी रूप से कमी होने के दृष्टिगत अब इस संबंध में सम्यक विचारोपरांत यह निर्णय लिया गया है कि पूर्व में जारी आदेशों को संशोधित कर कक्षा 9 से उच्चतर यथा कक्षा 9, 10, 11, 12 व समस्त डिग्री कॉलेज कोरोना गाइडलाइंस यथा मास्क की अनिवार्यता एवं कोविड हेल्प डेस्क की स्थापना तथा समय समय पर निर्गत अन्य निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित कराते हुए अब दिनांक, दोस्तों यहाँ पे बात हो रही अब दिनांक 7 फरवरी 2022, दोस्तों, ये दिनांक है सात फरवरी 2022 और से अग्रिम आदेश तक ये खुले रहेंगे। यहाँ पे बात हो गई है कि सात फरवरी 2022 से आगे आने वाले आदेश तक विद्यालय दोस्तों खुले रहने और ये विद्यालय किन के लिए खुले रहेंगे? कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह और समस्त डिग्री कॉलेज में जो अध्ययनरत बच्चे हैं, जो विद्यार्थी हैं, वो इस आदेश के अनुपालन और कंप्लायंस में आएंगे और सभी के लिए विद्यालय ऑफलाइन खुल गए हैं, यानी अब बच्चे विद्यालय जाएंगे और वहाँ पे कक्षागत परिवेश और परिस्थिति में शिक्षा दीक्षा वहाँ पे पुनः दोस्तों शुरू होगी। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें, इसे अपने जैसे दोस्तों तक जरूर शेयर करें। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.